अस्सलाम अलेकम रह्मत ल्लाहिव बरकातो हूँ आज हम बना रहे हैं मटन के शिकंपूर उम्मीद करती हूँ आप सब लोगों को पसंद आएंगी आदा किलो गोश पहले से साफ करके रख दिये दाल सो गिराम पहले से थोड़ी देर पहले भिगने दालना कुथमीर हरी मिर्ची लैसन गरम मसाला हल्दी नम्मक लाल देना चनिक दाल भुच्ट हरी मिर्ची कुथमीर लैसन लाल मिर्ची हल्दी गरम मसाला नम्मक यह सब तीदें दाल के अच्छा मिला के दो तन सीटी के लिए छोड़ देना थोड़ा पानी दाल के सीटियों के लिए कुकर बंद कर देना अब देखें आप लोग शिकंपूर का मसाला पूरा तयार हो गया मसाला तयार होगा अब इसको ठंडा करके पीस लेना शिकंपूर के अंदर डालने के लिए कुचंबर बना रहें प्याज हरी मिर्ची कोथमिर नम्मक नीम्बूर शुरू कर रहें शिकंपूर खोड़ मज़े के अच्छे टिस्टी होते हैं यह अच्छे टिस्टी होते हैं यह तवा गरम करके तेल नालके अब शिकंपूर चुरू कर दिए अब इसके बाद निकाल के स्टर्फ कर देना अच्छे टिस्टी होते हैं यह अच्छे टिस्टी होते हैं यह अच्छे बादें यह झाल झाल